नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हमने जो ग्राम समाज और विकास की सीरीज शुरू की थी उसमें हम पढ़ रहे थे ग्रामीण विकास योजनाओं के बारे में। जितनी भी इम्पॉर्टेंट गवर्नमेंट की स्कीम्स चलाई गई हैं ग्रामीण विकास योजनाओं से रिलेटेड, उनको हम वन बाय वन करके पढ़ रहे हैं। यह जो टॉपिक है आपके सिलेबस में मेंशन है। तो अभी तक हमने इस टॉपिक से जुड़े तीन वीडियोज़ को अपलोड कर दिया है। प्रत्येक वीडियो में हम पांच इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट स्कीम्स को कवर करते हैं पूरे डिटेल में, जो ग्रामीण विकास के लिए चलाई गई हैं। अभी तक हमने टोटल पंद्रह इंपॉर्टेंट स्कीम्स को कवर कर लिया है तीन वीडियोज़ में, तथा आज ये हमारा चौथा वीडियो है। आज हम फिर से चौथे वीडियो में पांच इंपॉर्टेंट स्कीम्स को कवर करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का हमारा जो चौथा वीडियो है इसमें हमने कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट स्कीम्स को कवर किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहली स्कीम आपके सामने है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये स्कीम है। इस स्कीम का नाम है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम। तो आप इसे ध्यान दीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसकी शुरुआत आपको याद रखनी पड़ेगी कब की गई थी, 22 जनवरी 2015 को। कब? तो 22 जनवरी 2015 को इसकी शुरुआत की गई थी हरियाणा के पानीपत से। ये लोकेशन भी आपको याद रखनी है, हरियाणा के पानीपत से इस स्कीम की शुरुआत की गई थी। तो आप इसे याद रखिएगा, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यह स्कीम है। तथा इस स्कीम का मेन उद्देश्य क्या था? इस स्कीम का जो मेन उद्देश्य था वह लिंग पक्षपात के रवैयों को समाप्त करना, यानी कि लिंग चयन में जो पक्षपात किया जाता था उसके रवैये को जो है समाप्त करने के लिए जो है इस स्कीम को शुरू किया गया था, जिसका नाम था बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। यहाँ पे आप देख रहे हैं बालिकाओं की उत्तरजीविता, उनके संरक्षण और उनकी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए जो है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी 22 जनवरी 2015 को। इसका जो लक्ष्य है सामाजिक सोच को बदलने के लिए जन आंदोलन तथा इस समस्या की विकरालता के बारे में जागरूकता फैलाकर बालिकाओं के गिरते अनुपात की समस्या का समाधान करना इसका मेन मोटिव था, यानी कि इसका मेन लक्ष्य था। तो आप इसे ध्यान से याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है स्कीम आपके एग्जाम के लिए, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। इसके बाद अगले इंपॉर्टेंट स्कीम आपके सामने है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इंपॉर्टेंट स्कीम है। इस स्कीम की जो शुरुआत है की गई थी 25 दिसंबर सन 2000 को, इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना की जो शुरुआत है की गई थी 25 दिसंबर सन 2000 को। इसका उद्देश्य क्या था? इस योजना का प्राथमिक उद्देश्य निर्धारित मानकों को पूरा करने वाले असंबद्ध बस्तियों को बारहमासी सड़क नेटवर्क प्रदान करना, यानी कि उन बस्तियों को जो है सड़क नेटवर्क से जोड़ना जहां पर जो है सड़क की सुविधाएँ नहीं हैं। तो इस स्कीम को लॉन्च किया गया था आपका 25 दिसंबर सन 2000 को। इसके लाभार्थी कौन-कौन से थे तो देख लीजिए, इसमें निर्धारित जनसंख्या वाली असंबद्ध बस्तियों को ग्रामीण संपर्क नेटवर्क प्रदान कर ग्रामीण क्षेत्रों का सामाजिक, आर्थिक और सशक्तिकरण करना शामिल है। योजना के अंतर्गत जनसंख्या का आकार 2001 की जन जनगणना के अनुसार मैदानी क्षेत्रों में 500 प्लस और उत्तर पूर्वी राज्यों, हिमालयी राज्यों, मरुस्थली और जनजाति क्षेत्रों में 250 प्लस निर्धारित किया गया था। तो आप इसे याद देखिएगा। मेन इसका मोटिव क्या है कि जो ग्रामीण बस्तियां हैं उनको जो है वहां तक सड़क उपलब्ध करवाना इसका मेन मोटिव था, मेन उद्देश्य था, जिसका नाम था प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इसको लॉन्च किया गया था आपका 25 दिसंबर सन 2000 को। इसके बाद अगली इंपॉर्टेंट स्कीम आपके सामने है और स्वच्छ भारत मिशन। तो यहाँ पे जो आपका स्वच्छ भारत मिशन था यह शहरी और ग्रामीण दोनों शुरू किया गया था, लेकिन हमारा मेन फोकस रहेगा ग्रामीण पर, क्योंकि हम ग्राम विकास योजनाओं के बारे में यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। तो स्वच्छ भारत मिशन यहाँ पे ग्रामीण की शुरुआत की गई थी 2 अक्टूबर सन 2014 को। और इसका मेन मोटिव क्या था, इसका जो फर्स्ट स्टेज था यह शुरू किया गया था आपका और 2 अक्टूबर 2014 को ग्रामीण परिवारों को शौचालय की सुविधा प्रदान करने के लिए जो है इसको शुरू किया गया था। भारत में 2 अक्टूबर 2014 को स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण की शुरुआत के समय ग्रामीण स्वच्छता कवरेज अड़तीस दशमलव सात प्रतिशत दर्ज की गई थी। यानी कि जब यह स्कीम शुरू की गई थी तो उस समय जो ग्रामीण स्वच्छता कवरेज था वह अड़तीस दशमलव सात प्रतिशत दर्ज किया गया था। इस मिशन के अंतर्गत 10 करोड़ से ज़्यादा व्यक्तिगत शौचालयों का निर्माण किया गया, जिसके परिणाम स्वरूप सभी राज्यों के ग्रामीण क्षेत्रों ने स्वयं को 2 अक्टूबर 2019 को ओडीएफ यानी कि ओपन डिफिकेशन फ्री यानी कि खुले में शौच मुक्त घोषित कर दिया। तो यह फर्स्ट स्टेज था आपके स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का। तो इसके बारे में आपको याद रखना था। हाल ही में यानी कि फरवरी 2020 में जो है जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा इसका सेकेंड स्टेज शुरू किया गया था। किसका? तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण का। तो आप इसे याद रखिएगा। तो इसकी मेन बातें क्या हैं इसके सेकेंड स्टेज की, उसको देख लेते हैं। तो यह चरण चरण एक के तहत प्राप्त की गई उपलब्धियों की स्थिरता और ग्रामीण भारत में ठोस और तरल और प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन के लिए पर्याप्त सुविधाएं प्रदान करने पर जोर करेगा। यह आपका जो सेकेंड स्टेज है, इसका कार्यान्वयन कौन करेगा? तो स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण दो को वर्ष 2020-21 से 2024-25 तक की अवधि के लिए एक लाख चालीस हजार आठ सौ इक्यासी करोड़ रुपए के कुल परिव्यय के साथ एक मिशन के रूप में कार्यान्वित किया जाएगा। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इस सेकेंड स्टेज को अनुमोदित किया गया था आपका जल शक्ति मंत्रालय के द्वारा। तो यह आपकी योजना थी स्वच्छ स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण। तो इसके बारे में आपको याद रखने का सेकेंड फेज की क्या क्या खास बातें हैं और इसकी फर्स्ट फेज की क्या क्या खास बातें थी, इनको तो आपको याद ही रखना है। इसके बाद अगली इंपॉर्टेंट स्कीम आपके सामने है उजाला योजना। यह मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम है जो आपके एग्जाम में पूछी जा सकती है। तो इस उजाला योजना की जो शुरुआत थी की गई थी एक मई सन 2015 को, इंपॉर्टेंट स्कीम है।
तो इस योजना का उद्देश्य क्या था? तो इस योजना के अंतर्गत जो है आपके कम मूल्य पर एलईडी बल्ब दिए जाते हैं ताकि बिजली की जो बचत है वह की जा सके। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इस योजना को जो है बचत लैंप योजना के स्थान पर शुरू किया गया था 1 मई 2015 को। तथा जिस दिन इस योजना की शुरुआत की गई थी, यानी कि 1 मई 2015 को जब इस योजना की शुरुआत की गई थी, तो इसी दिन ही राष्ट्रीय सड़क प्रकाश कार्यक्रम की भी शुरुआत कर दी गई थी। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, यानी कि एस एल एन पी जो कार्यक्रम था, यानी कि स्ट्रीट लाइटनिंग नेशनल प्रोग्राम जो था, इसी दिन शुरू किया गया था। तो इसे भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। तथा इस उजाला योजना की आपसे फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, तो इसका फुल फॉर्म आप देख लीजिएगा, उन्नत जीवन by affordable LED and appliances for all, यानी कि उजाला इसका पूरा नाम है। इसका पूरा नाम आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तथा इसकी जो शुरुआत है वर्ष 2015 में राष्ट्रीय एलईडी कार्यक्रम यानी कि नेशनल एलईडी प्रोग्राम के रूप में की गई थी। इस योजना का उद्देश्य कम लागत पर एलईडी बल्ब उपलब्ध कराकर ऊर्जा बचत और ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन को कम करना। तो ये मेन बातें हैं आपकी किसकी, तो उजाला योजना की, तो आप इन्हें याद रखिएगा। इसके बाद अगली इंपॉर्टेंट स्कीम आपके सामने है जो कि आज की लास्ट स्कीम भी है। तो इस स्कीम का नाम आपका है पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना। इसकी शुरुआत कब की गई थी आपकी? तो इसकी जो शुरुआत की गई थी 25 सितंबर 2014 को, इंपॉर्टेंट है, इसकी डेट आप याद रखिएगा। इसका, इसके अंतर्गत जो है शहरी व ग्रामीण क्षेत्रों में कौशल विकास एवं अन्य साधनों के माध्यम से रोजगार अवसरों की उपलब्धता को बढ़ाकर निर्धनता को कम करना इसका मेन मोटिव था, मेन उद्देश्य था। इस स्कीम का क्या नाम है? तो इस स्कीम का आपका नाम है पंडित दीनदयाल उपाध्याय अंत्योदय योजना। इसके तहत जो है आपका क्या प्रावधान किया गया है कि शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में जो है कौशल विकास एवं यानी कि जो स्किल डेवलपमेंट है वह किया जाएगा, यानी कि शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में जो है स्किल डेवलपमेंट करने तथा अन्य साधनों के माध्यम से रोजगार अवसरों की उपलब्धता को बढ़ाकर जो है जो गरीबी है, जो निर्धनता है उसको कम करना इसका मेन मोटिव था, मेन उद्देश्य था। इस स्कीम का नाम था आपका पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्कीम। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इस स्कीम की जो शुरुआत है 2014 में की गई थी नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट के तहत। तो आप इसे याद रखिएगा। इसके बाद आपकी जो यह उजाला योजना भी है, यह एक केंद्र सरकार की प्रायोजित योजना योजना है, तो इसे भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, स्कीम है। तो दोस्तों आज ये हमारा चौथा वीडियो था आपके ग्रामीण विकास योजनाओं से रिलेटेड। अभी तक हमने चार वीडियोज अपलोड कर दिए हैं। इन चार वीडियोज़ के माध्यम से अभी तक हमने 20 सबसे महत्वपूर्ण जो मोस्ट एक्सपेक्टेड आपकी क्या बन सकती थी, जो मोस्ट एक्सपेक्टेड आपकी ग्रामीण विकास योजनाएं बन सकती है, तो उनको अभी तक हमने कंप्लीट किया है। इन 20 स्कीम्स को आप बिल्कुल ध्यान से रट लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए। आपको तीन चार चीज़ें तो याद ही रखनी पड़ेंगी। स्कीम की डेट यानी कि इसको कब लॉन्च किया गया था, स्कीम का क्रियान्वयन कौन करता है, स्कीम का उद्देश्य क्या है, ये चीज़ें तो आपको याद रखनी है क्योंकि यहीं से आपके एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल सकता है। स्कीम से प्रश्न किस प्रकार से पूछे जाएंगे तो आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, मान लीजिए कोई प्रश्न है आपसे मैच द फॉलोइंग के रूप में पूछा जा सकता है, यानी कि आपको इसकी डेट तो पता ही होनी चाहिए, यानी कि एक तरफ आपको स्कीम दे देगा यानी कि योजनाएं दे देगा और एक तरफ उनकी डेट दे दी जाएगी, यानी कि आपको उनको मैच द फॉलोइंग के रूप में भी सॉल्व करने को दे दिया दिया जा सकता है। यानी कि एक तो मैच द फॉलोइंग के रूप में आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, एक प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है, एक तरफ आपको डेट दे दी जाएगी और एक तरफ आपको स्कीम दे दी जाएगी और आपसे पूछ लिया जाएगा कि इसमें से कौन सी स्कीम गलत सुमेलित है, तो यह भी आपसे पूछा जा सकता है। तो आपको अगर डेट एग्जैक्ट डेट पता होना चाहिए, पता होगा तभी आप जो है स्कीम्स के क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाएंगे। तो यहाँ पे हमने टोटल 20 इंपॉर्टेंट स्कीम्स को कवर कर लिया है। इसका एक और वीडियो हम अभी अपलोड करेंगे। टोटल 25 इंपॉर्टेंट ग्रामीण विकास योजनाओं को आपको याद तो रखना ही है क्योंकि इन्हीं 25 योजनाओं में से ही आपके एग्जाम में प्रश्न देखने को मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। इसका अगला भाग हम जल्दी अपलोड करेंगे। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.